एक जंगल में एक दुष्ट और लालची भेडिया रहता था, एक दिन उसने एक हिरन का शिकार किया, शिकार के बाद वह अपने लालच पर नियंतरन नहीं रख पाया और जल्दी जल्दी उसे खाने लगा, इस जल्दी बाजी में एक हड़ी उसके गले में अटक गई, हड़ में उसने किसी से सहायता लेने का विचार किया, वह सोचने लगा कि ऐसा कौन है, जो उसके गले से हड़ी कर टुकड़ा निकाल सकता है, कुछ देर सोचने पर उसे सारस का ध्यान आया, सारस की लंबी गर्दन और चोंच थी, वह उसके मुह में अपनी चोंच घुसा कर आसा भी दूनगा, सारस पहले तो भिडिये के मुह में अपनी चोंच डालने से दरा, लेकिन बाद वे उसे भिडिये पर दया आ गया और वह तैयार हो गया, भिडिये मुह खोलकर खड़ा हो गया और सारस ने उसमें अपनी चोंच डाल दी, लेकिन उसकी चोंच हड़ी तक नही पहुच पाए तब उसे अपनी आधी गर्दन भी भीडिये के मुँँए गुसानी पड़ी सारस की गर्दन मुँँँए जाते ही लाल्ची भीडिये के मन में लालच जागने लगा वह सोचने लगा कि यदि मैं इसकी लजीज गर्दन को चबा पाता तो मजा जाता लेकिन उस समय उसे अपने गले में फंसी हड़ी निकलवानी थी, इसलिए वह मन मार कर रह गया, कुछ ही देर में सारस ने उसके गले से हड़ी निकाल दी, हड़ी निकलते ही भिडिया जाने लगा, ना उसने सारस को धन्यवाद दिया नहीं इनाम, सारस ने उसे रोक कर, कहा, मेरा इनाम कहा है, तुमने कहा था कि तुम इस काम के बदले मुझे इनाम दोगे, भेडिया बोला, एक भेडिये के मुझ में अपनी गर्दन डालकर, भी तुम सही सलामत हो, क्या एह तुम्हारा इनाम? नहीं है, इतना कहकर भेडिया चला गया ओर सारस मुझ लटका कर खड़ कमेंट्स और लाइक शेयर थम्स आपका चिनह बेल जरूर करें आपका दिन शुभ हो धन्यवाद